So dear students we are continuing the page number 93 of PDF notes. इसमें एक और numerical solution दिया है, numerical problem दिया है। ये क्या करते हैं, the work function of the given metal following metals is given by. ये देखो सोडियम, ये अलग अलग मेटल्स का वर्क फंक्शन दिया है। सोडियम का 2.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, पोटेशियम का 2.30 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, एम एम इसका है 4.17 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, निकल का है five five point one five electron volt. हमने बताना है which of these metals will not give photo electric emission for a radiation of wavelength thirty three hundred angstrom. यहाँ पर हमें क्या, ये क्या बोल रहा है कि ये जो मेटल्स दिए हैं, यहाँ ये जो मेटल्स दिए, ये मेटल्स दिए गए हैं, इनका अलग अलग ये जो दिया गया है वर्क फंक्शन। तो मैंने आपको पहले ही बोला है कि जब work function of certain metal होगा greater than the energy of the incident photon, तब वह ये जो है emission, electric emission, photo electric emission possible नहीं है। तो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल होता है तब जब energy of the photon greater होना चाहिए work function of the metal से। तो अब यहाँ पर हमने बताना है कि the work function, ये वर्क फंक्शन दिया है हमें कुछ मेटल्स का, इस पर हम आ, हमने बताना है कि जब हम इन पर रेडिएशन ऑफ वेव लेंथ डालेंगे, of of wavelength three three thousand three hundred angstrom डालेंगे, from a helium cadmium laser beam हम डालेंगे, जिसका वेव लेंथ है three thousand thirty three hundred angstrom. हमने बताना है कि इन मेटल में से कौन शो करेगा फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन, कौन सा मेटल फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन दे देगा या कौन नहीं देगा। इसके लिए जो ये दिया है work function, work function of sodium, work function of potassium, work function of this metal, work function of nickel, ये दिया है। तो वेव लेंथ भी दिया है, इसको हमने मीटर में बनाया एंगस्ट्रॉम को, टेन पर माइनस टेन हमने मल्टीप्लाई किया इसको, ये मीटर्स में चेंज हो जाएगा वेव लेंथ। तो वेव लेंथ को मीटर्स में हमने चेंज किया। तो हमने पता नहीं incident energy of the incident photon is given by E equal to H C divide by lambda. तो एच is Planck's constant, इसका value six point six ten minus thirty four into three into ten पर eight velocity of speed of light divide by wavelength of the light दिया है, जो वेव लेंथ ऑफ द ये जो Radiation है वो दिया है from a helium cadmium laser beam जो हमने डाला है उसका वेव लेंथ है three three thousand three hundred angstrom, उसको हमने मीटर में चेंज किया, ये बन गया thirty three hundred newton ten पर माइनस टेन मीटर इंटू जूल, उसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट बनाने के लिए हमने इसको मल्टी डिवाइड किया one point six into ten पर minus nineteen. So after calculation ये जो energy of the photon incident photon है वो निकला three point seven six electron volt. अब देखो एनर्जी ऑफ द इंसिडेंट जो फोटोन है, इंसिडेंट Radiation है और इंसिडेंट फोटोन है, वो वो है three point seven six electron volt. अब हम ऊपर खुद देख सकते हैं कि जिसका जिसका वर्क फंक्शन इससे इससे कम है तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन एमिशन फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल है। और जहाँ जिसका, जिस मेटल का वर्क फंक्शन इससे ज़्यादा है वहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल नहीं है। सो बच्चों आपको याद रखना है कि यहाँ पर incident energy of the incident photon निकला है हमें, तो हमें देखना है ये जो चार मेटल हमें दिए हैं, यहाँ चार मेटल दिए हैं, इनका वर्क फंक्शन अलग अलग दिया है। हमने बताना है देखो जिसका वर्क फंक्शन होगा आ, कम energy of the photo electron photo incident photon, तो वहाँ पर फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल है। और जहाँ पर वर्क फंक्शन का वैल्यू ज़्यादा है, जिस मेटल का वर्क फंक्शन ज़्यादा है energy of the incident photon से, वहाँ पर वर्क फंक्शन वो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल नहीं है। So from the result we can conclude that for sodium, for जो सोडियम है और पोटेशियम है, the energy of incident photon is greater than work function. आप देखते हो सोडियम और सोडियम और ये जो सोडियम और पोटेशियम के लिए इसका जो energy of the photon greater है in these metals, so the electro photoelectric emission is possible in these metals. For sodium and uh, potassium, the energy of incident photon is greater than the work function, hence photoelectric emission is possible. But in the case of M0 and nickel, the uh, energy of the incident photon is less than the work function, hence the photoelectric emission is not possible. So इन दो मेटलों का जो वर्क जो वर्क फंक्शन है वो लेस देन वो लेस है energy of the incident photon से, वो इन दोनों मेटलों में फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल है। वाइल एज ये जो दो मेटल है इनका इनका वर्क फंक्शन वैल्यू ग्रेटर है incident energy of the incident photon, so इन दो मेटल में ये फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल नहीं है। यही हमने इसमें बताना था इस प्रॉब्लम में। So we will take the next एक स्मॉल प्रॉब्लम है पेज नंबर 94 पर। ये 94 हम कंटिन्यू कर रहे हैं page number. If a photo emissive surface has a threshold frequency 4.6 into ten power fourteen hertz, एक फोटो इमिसिव सरफेस है जो फोटो जिसमें electro photo photo electric emission हो जाता है, उसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिया है 4.6 into ten power fourteen hertz. Calculate the minimum energy of photon in electron volts which will emit photo electron. हमने बताना है मिनिमम एनर्जी ऑफ फोटोन बताना है in electron volts which will emit photo electron, जो फोटो इलेक्ट्रॉन इमिट करेगा। सो ये, ये एक फोटो इमिसिव सरफेस है जहाँ से फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल है, उसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिए, दिया है four point six into ten fourteen hertz. हमने बताना है minimum energy of photon, minimum energy of photon क्या होगा in electron volts which will emit photo electron, जो फोटो इलेक्ट्रॉन इमिट करेगा। So we will we are continuing this page number fourteen ninety four. यहाँ थ्रे यहाँ दे दिया है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिया है four point six into ten fourteen hertz. Energy of the photon हमने निकालना है। देखो energy of the photon is given by E is equal to H into nu zero.
That is that is E is equal to ये एच है Planck's constant six point six ten minus thirty four ये ऑलरेडी ये कांस्टेंट है into nu zero threshold frequency दिया है four point six nine पर फोर्टीन जूल्स। तो इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट करने के लिए इसको डिवाइड करते हैं one point six ten पर माइनस नाइनटीन। सो ये बन गया ये रिलेशन और यहाँ से एनर्जी ऑफ द फोटोन निकला one point eight nine electron volts. So so ये जो हमने बताना था कि एनर हम निकालना था कि एनर्जी ऑफ द हमने निकालना था energy of the photo electron, minimum energy of the photon, minimum energy हमने फोटोन निकालना था in electron volts which will emit photoelectron. Go this is the energy, uh, minimum energy of the photon in the electron volt uh, which will emit photoelectron from the photo emit emission surface which has threshold uh, frequency 4.6 into 10 power 19 hertz. So इसमें से हमने निकाला था मिनिमम एनर्जी ऑफ फोटोन, वो निकला। गो गो जब ये फोटोन का एनर्जी ये होगा तो और जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी 4.6 टेन पर फोर्टीन हर्ट्ज होगा इसका फोटो इमिसिव सरफेस का, मेटल सरफेस का, तो उस वक्त जो है जो फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन पॉसिबल है। Thank you, we will continue the videos.